Welcome back to SMR rider. तो आज का टाइटल आपको देख के पता चल गया होगा, आज की वीडियो आपको देख के पता चल गई होगी कि आज मैं करने जा रहा हूँ अनबॉक्सिंग और review अपने नए मेमोरी sd card का, जो मेरा पार्सल आ चुका है। और मैं जो पहले जो यूज़ कर रहा था वो मैं SanDisk का अल्ट्रा यूज़ कर रहा था, और अब जो मैं यूज़ करने जा रहा हूँ वो SanDisk का ही है, मगर वो एक्सट्रीम है, तो इससे बेहतर परफॉर्मेंस है। इसका review मैंने काफ़ी चेक किया था, तो इसकी परफॉर्मेंस उससे काफ़ी अच्छी है, इसलिए मैंने इसको ले लिया है। इसका परचेस लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके चाहे आप भी परचेस कर सकते हैं। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और उसकी स्पीड का, राइट स्पीड और ट्रांसफ़र स्पीड और इसकी राइट स्पीड, ट्रांसफ़र स्पीड सब चेक करेंगे इसी वीडियो में। तो बने रहिए SMR rider vlog के साथ। तो ये मेरा नया वाला जो है sd card है, और इससे पहले जो मैं यूज़ कर रहा था वो ये वाला अल्ट्रा वाला मैं यूज़ कर रहा था। ये देखिए अल्ट्रा वाला, और ये 64 GB का है, ये 128GB का है, जो मैंने इसे अभी नया परचेज़ किया है। और इसको अभी अनबॉक्सिंग अभी फिर इसकी करना है। इन दोनों की जो स्पीड है वो, इसकी तो एक्सट्रीम वाले की जो स्पीड है वो ट्रांसफ़र स्पीड 160 है और राइट स्पीड जो है 90 है। और जो अल्ट्रा वाले की है वो इसकी ट्रांसफ़र स्पीड 120 है और जो राइट स्पीड है वो 60 है। तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस है, तो ये ज़्यादा बेहतर है, आप इसको परचेज़ करिए। ये मैं आपको रिकमेंड करता हूँ अपनी तरफ से, बाकी आपकी मर्ज़ी। तो अब हमने जो है अपना memori card फ़ोन में डाल लिया है। अब हम इसका जेन्युइन स्टोरेज चेक करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं हम अपने फ़ाइल मैनेजर में, और फाइल मैनेजर में आपको यहाँ पे दोनों स्टोरेज दिख जाएंगे, फ़ोन के और sd card का। ये फ़ोन का मेरा 64 GB का है, जो कि यहाँ पे शो कर रहा है 54.99 GB, और sd card का शो कर रहा है 127.83 जी बी तो लगभग सेम ही है और स्टोरेज 128 GB का है तो 127 जीबी शो कर रहा है तो इतना तो शो करेगा। तो बिल्कुल पूरा नहीं होता है, जैसे 128 जीबी है तो 128 जीबी नहीं होगा, थोड़ा सा कम ही होगा। तो इससे आप बेफिक्र रहिएगा, ये बिल्कुल जेन्युइन है स्टोरेज। और जो फेक होते हैं तो उसमें स्टोरेज कम हो जाते हैं, को हंड्रेड जी बी हो, को सिक्सटी फोर जी बी दिखा दे, को दस जी बी दिखा दे, तो काफ़ी फ़र्क होता है फेक में। तो ये मेरा बिल्कुल जेन्युइन है, तो इससे मैं खुश हूँ कि ये मेरा जेन्युइन आया है, प्रोडक्ट सही है।
तो फ्रेंड्स, आप लोगों को कौन सी इन दोनों मेमोरी में सबसे बेहतर लगी? मुझे तो ये एक्सट्रीम वाली अच्छी लगी। अगर आपको अल्ट्रा अच्छी लगी हो या एक्सट्रीम अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल कर दें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो आप तक टाइमली पहुंच सके। अभी के लिए हम चलते हैं फ़िलहाल, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आदाब, सलाम, नमस्ते, बाय बाय।